डैनिशोर्स के जमाने पे वान एर में 370 डेज होते थे हर कोई सीस पास्ट में ही डिकाई देता है ऐसी कहीं सारे इंट्रेस्टिक पारे में जानने के लिए मेरे साथ बने रही है और मेरे सेनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर वीडियो पसंद आया तो लाइट कर दीजि इसका जो बोधी है ना उसका 95% पार्ट ही वातर है और इस क्रेचर का ब्रेइन ब्लाद और हार्ट नहीं होता यह असलब फिस नहीं है इसको अनभर्टरब्रेट्स का जाता है यानिके एनिमेल्स विद नो बून्स और यह डाइनसोर्स के पहले से ही आट पर ठे हमें हर आसमें ही दिखाई देता है क्योंकि हम किसी सीच को तभी देख सकते हैं जब उस पर लाइट पढ़दी है और लाइट को भी टेवल करने के लिए ताइम की ज़रूरत होती है हमें राप की आसमा में जो सितारे दिखाई देता है वह असल में कई लाइकियर पहले ब्रस्ट् क्योंकि रॉसनी को ट्रेवल करने के लिए ताइम की ज़रूरत होता है और इसी के मुताबिक हमेज सूरज आत मिनिक और सांग को दो मिनिक बात दिखाई देता है क्या आपको बता है बास अरोफलेन के तड़्ाई स्पेसक्राप का भी इस्पेस में एक स्पेस स्टेशन है जिसको इंटरनेस्ले स्पेस इस्टेशन ताज दाता है यूएस रासिया जपान यूप और कानादा की स्पेस एइजन्सी मिलकर इसको बिल्द किया है इस station पर space travelers या कोई astronauts रूप कर rest कर सकते हैं लेकिन इस पर रूपने के लिए हर किसी को Russian language आना जरूरी है क्योंकि Russian Space Agency वर्ल का सबसे बरा space agency है और ISS का तक्रिबन आदा हिस्सा Russian build है और इस पार्ट का system Russian language से operate होता है British astronaut Kim Park ने कहा है कि Russian language सीखना astronaut बनने की training का सबसे मुश्किल पाठ था यह जो घूंगे होता है ना मतलब यह जो snails होता है अक्षर flower garden trees पर डेखने माला क्या आपको पता है इसके teeth कितने होते हैं approximately 14,000 teeth होते हैं उसके उस चोटे से मूँ पर जो कुस ऐसा दिखता है इस दुनिया में सायद ही ऐसा कोई जानवर होगा जिसका 14,000 से भी ज्यादा तित हो अकर 360,000,000 एट पहले जब आर्ट पर ट्रीज नहीं होते थे तब आर्ट पर बहुत बड़े-बड़े मतलब बहुत ही बड़े-बड़े मास्टून सुआ गड़े थे जो लगबग एक मीटर चौरा और आंथ मीटर तक लंबा होते थे दुनिया की कई रिजन्स पर इसका फ नहीं बैच है उनकि इसको हिंदी पर समकातर का जाता है पूरे वर्ड पर 1200 स्पीचिस का बैच पाया जाता है बैच का एक स्पीचिस जिसको बंबल भी का जाता है वो दुनिया का सबसे सोटा मैमल है जाएंट, गोल्डेन, प्राउन, फ्लाइंड बैच बहुत का सबसे जिसका एस 4,800 यह चे भी ज्यादा है ब्रिस्टल कॉन पाइन्यों का यह पेड इजिपकेन पीरामी चे भी ज्यादा पुराना है ऐसा कहा जाता है डियर आट प्रीज ओल्डेट हिस्प्री अरकोई इंग्यान चिटिजन ने उट्टर प्रेश में होने वाला कुंभा मेला के वाले मेटर सुनाई होगा गंगा यमुना और सरस्वत्ती के संगम में होने वाला यह डिलिजियस फेस्टिवेल वर्ल का सबसे वारा डिलिजियस गैडरिंग है क्या आपको बता है हमारे आर्ट जैसे सूरस की सारो तरब से चक्कर लगाता है वैसे ही चूरस भी गेलेक्टिक चेंटर यानि के मिलकी वे गेलेक्षी की सेंतर का सक्कर लगाता है यानि के आर्ट की तरह ही सूरस भी रिवोल्फ होता है और सूरस के साथ ही हमारे पूरे सोलर सिस्टेम रिवोल्फ करता है और इस रिवोल्यूशन के सल ते हमारे पूरे सोलर सिस्टेम 8,28,000 km पर आवर की स्पीड में गेलेक्टिक सेंटर के एराउंड ट्रेबल करता है और इसी स्पीड में वान इवोल्यूशन कम्प्लीट करने के लिए 250,000,000 आठ एर लग जाता है और शूरस की एर्ट रिवोल्यूशन कम्प्लीट होने को गेलेक्टिक एर या कॉस्मिक एर का जाता है जब डैनिशोर्स जिन्दा थे तब आर्ट में 1 एर में 370 डेज होता था और एक दिन में 23 होता था हाला कि इसमें डैनिशोर्स का कोई हाथ नहीं है असल में हमारा आर्ट जब फॉर्मेशन हुआ था तब आर्ट का स्पीनिंग स्पीड यानि कि अपनी एक्सिस में घूमने की स्पीड बहुत ज्यादा था साइंटिस के मुटा भी स्टार्टिंग में आर्ट पर एक दिन 4 होर्स में ही कम्प्लीक हो जाता था मून की ग्रेविरेशनल इंफ्रेंस की वज़ा से आर्ट की स्पीनिंग स्पीड डिरेजरे कम होने लगा और ऐसे ही डाइनोसोर्स के टाइम पे ये 23 होर्स तक पहुत गया और अभी 23 होर्स 56 मिनिट 4 सेकेंड तक बढ़ गया